हाय फ्रेंड्स, आज मैं कंपेयर करने वाला हूँ Dimensity 7350 जो कि Nothing Phone 2a plus में आता है वर्सेस कंपेयर Snapdragon 778G जो कि Poco X5 Pro में आता है। तो देखते हैं कि आज इन दोनों प्रोसेसर के बीच में कितना डिफरेंस होता है एंड कौन सा प्रोसेसर बेटर होता है। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. सबसे पहले देखते हैं अनाउंस डेट को। तो डायमेंसिटी अनाउंस किया गया था जुलाई 2024 में एंड स्नैपड्रैगन मई 2021 में अनाउंस किया गया था। दोनों प्रोसेसर का क्लास मिड रेंज है। स्नैपड्रैगन का मॉडल नंबर है SM7325। देखा जाए आर्किटेक्चर को तो दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं वो ऑक्टा कोर प्रोसेसर रहते हैं। Dimensity 7350 में 2 परफॉर्मेंस कोर 3 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक कॉर्टेक्स A715 देखने को मिलेगा। 6 बैटरी एफिशिएंसी कोर 2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक कॉर्टेक्स A510 होगा। वहीं पे Snapdragon 778G में फर्स्ट परफॉर्मेंस कोर 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे clock Cortex A78, 3 more performance core 2.4 gigahertz पे clock Cortex A78 and 4 battery efficiency core 1.8 gigahertz पे क्लॉक कॉर्टेक्स A55 देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कॉर्टेक्स A715 जो कि लेटेस्ट है कॉर्टेक्स A78 के कंपेयर में, एंड यहाँ पे डायमेंसिटी का फ्रीक्वेंसी भी बेटर है, तो डायमेंसिटी का सिंगल कोर परफॉर्मेंस बेटर आएगा। वहीं पे स्नैपड्रैगन का मल्टी कोर परफॉर्मेंस बेटर आएगा क्योंकि इसमें नंबर ऑफ परफॉर्मेंस कोर ज़्यादा है। सीपीयू फ्रीक्वेंसी की बात की तो Dimensity 3000 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक देखने को मिलेगा एंड Snapdragon 2400 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक देखने को मिलेगा। फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी में Dimensity 4 नैनोमीटर TSMC के साथ आता है एंड Snapdragon 6 नैनोमीटर TSMC के साथ आता है, तो डायमेंसिटी यहाँ पे ज़्यादा बैटरी एफिशिएंट प्रोसेसर हो गया। जीपीयू को देखा जाए तो डायमेंसिटी में आता है माली G610 MP4 जिसका आर्किटेक्चर वॉलहॉल जनरेशन 3 है एंड 778G में आता है एड्रीनो 642L जिसका आर्किटेक्चर एड्रीनो 600 है। वहीं पे जीपीयू फ्रीक्वेंसी में डायमेंसिटी की जीपीयू फ्रीक्वेंसी 1300 मेगाहर्ट्ज़ की रहती है एंड स्नैपड्रैगन की 480 मेगाहर्ट्ज़ की रहती है। फ्लोटिंग पॉइंट नंबर में डायमेंसिटी का फ्लोटिंग पॉइंट नंबर 1000 प्लस जाएगा एंड 1500 के नीचे रहेगा। वहीं पे स्नैपड्रैगन का जो फ्लोटिंग पॉइंट नंबर है वो 844 गीगाफ्लॉप्स का है। मेमोरी टाइप सपोर्ट में रैम टाइप सपोर्ट को देखते हैं तो दोनों ही जो प्रोसेसर है वो LPDDR5 को सपोर्ट करते हैं। रैम फ्रीक्वेंसी में 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम फ्रीक्वेंसी देखने को मिलेगी डायमेंसिटी में, स्नैपड्रैगन में 2750 मेगाहर्ट्ज़ की होगी। रैम बैंडविड्थ में भी डायमेंसिटी बेटर है, 51.2 गीगाबिट्स का सपोर्ट करता है, जबकि स्नैपड्रैगन 25.6 गीगाबिट्स पर सेकंड का सपोर्ट करता है। दोनों का स्टोरेज टाइप सिमिलर है, मैक्सिमम UFS 3.1 का सपोर्ट कर सकते हैं।
अब देखा जाए गेमिंग को, तो गेमिंग में सबसे पहले बात करते हैं फ्री फायर मैक्स की। Dimensity 7350 जो Nothing Phone 2a plus में आता है, इसमें आपको मिलेगा मैक्सिमम 60 FPS का सपोर्ट एंड मैक्सिमम ग्राफिक्स में मैक्स के साथ हाई का सपोर्ट मिलेगा। वहीं पे Snapdragon 778G जो Poco X5 Pro पे आता है, इसमें भी आपको मिलेगा maximum 60 FPS and maximum graphics में मैक्स के साथ हाई का सपोर्ट देखने को मिलेगा। नेक्स्ट देखा जाए BGMI को, तो बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया में डायमेंसिटी सपोर्ट करता है 60 FPS and maximum graphics में HDR के साथ अल्ट्रा का सपोर्ट करता है। वहीं पे Snapdragon 778G ये भी 60 FPS support करता है एंड ग्राफिक्स सपोर्ट में सेम HDR के साथ अल्ट्रा का सपोर्ट करता है। And call of duty mobile की बात की जाए तो डायमेंसिटी सपोर्ट करता है 60 FPS, graphic support में वेरी हाई के साथ वेरी हाई का सपोर्ट देता है। एंड Snapdragon 778G ये भी 60 FPS का सपोर्ट करता है एंड ग्राफिक सपोर्ट में आपको देगा वेरी हाई के साथ वेरी हाई का सपोर्ट। नेक्स्ट देखते हैं video capture and video playback. तो दोनों ही प्रोसेसर यहाँ पे सिमिलर रहते हैं, 4K at the rate thirty FPS का वीडियो कैप्चर एंड प्लेबैक कर सकते हैं। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों का सिमिलर है, 2520 इंटू टेन एटी पिक्सल तक का मैक्सिमम डिस्प्ले टाइप सपोर्ट कर सकते हैं। दोनों में NPU भी आता है, डायमेंसिटी में आता है APU 657 and Snapdragon में आता है हेक्सागन 770। बेसिक कनेक्टिविटी को देखा जाए तो दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं वो 5G support करते हैं। 4G support में LTE Cat 21 and 24 का सपोर्ट मिलेगा, तो स्नैपड्रैगन थोड़ा बेटर हो जाएगा 4G support की अपलोड एंड डाउनलोड स्पीड में। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी में डायमेंसिटी में आता है 5.3 एंड स्नैपड्रैगन में 5.2 आता है। वाईफाई टेक्नोलॉजी दोनों का सिमिलर है, मैक्सिमम वाईफाई 6 को सपोर्ट कर सकते हैं। अब बताता हूँ बेंचमार्क स्कोर। तो Geekbench सिंगल को परफॉर्मेंस टेस्ट पे डायमेंसिटी का स्कोर आएगा 1195। इसमें आता है कॉर्टेक्स A715 जो कि 3 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक था। वहीं पे स्नैपड्रैगन का टोटल स्कोर आएगा 1017, इसमें कॉर्टेक्स A78 देखने को मिलता है जो कि 2.4 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक था। And multi core performance test पे डायमेंसिटी का स्कोर आएगा 2622 एंड स्नैपड्रैगन का स्कोर आएगा 2841। इसमें चार परफॉर्मेंस के कोर देखने को मिलते हैं कॉर्टेक्स A78 के साथ जो कि 2.4 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक रहते हैं। Antutu बेंचमार्क नंबर को देखा जाए तो Antutu बेंचमार्क नंबर में डायमेंसिटी का स्कोर आएगा 7,71,000, जिसमें इसके जीपीयू का स्कोर रहता है 2,09,000। स्नैपड्रैगन का स्कोर आएगा 5,96,000, जिसमें इसके जीपीयू का स्कोर रहता है 1,48,000। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि परफॉर्मेंस में भी एंड जीपीयू में Snapdragon 778G थोड़ा पीछे है डायमेंसिटी के कंपेयर में। वहीं पे थ्री डी बेंचमार्क स्कोर को देखते हैं तो डायमेंसिटी का स्कोर आता है 4700, माली G610 MP4 है इसमें एंड स्नैपड्रैगन का स्कोर आता है 2467, इसमें एड्रेनो का 642L मिलता है।
फाइनल कंक्लूजन बताता हूँ कि दोनों के बीच में डिफरेंस कितना हुआ। सीपीयू परफॉर्मेंस में डायमेंसिटी का स्कोर आएगा 47, स्नैपड्रैगन का स्कोर 44 रहता है। डायमेंसिटी यहाँ पे आपको बेटर परफॉर्मेंस निकाल के देगा। मल्टी कोर का भी उतना डिफरेंस नहीं रहेगा क्योंकि लेटेस्ट कॉर्टेक्स A715 आता है जो कि काफ़ी पावरफुल है। एंड गेमिंग परफॉर्मेंस की बात की जाए तो Dimensity 42 स्कोर करेगा, स्नैपड्रैगन 30 स्कोर करेगा। सीपीयू परफॉर्मेंस में एक प्लस पॉइंट और रहेगा डायमेंसिटी के पास, ये 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ है एंड इसका क्लॉक स्पीड 3 गीगाहर्ट्ज पे है। गेमिंग परफॉर्मेंस में भी यही एक प्लस पॉइंट रहेगा कि जीपीयू तो पावरफुल है ही, इसमें 4 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी आती है तो आप लॉन्ग लास्टिंग गेम प्ले कर सकते हैं। प्लस ये 3 गीगाहर्ट्ज पे इसका सीपीयू क्लॉक है एंड जीपीयू फ्रीक्वेंसी भी बेटर है, 1300 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक है। बैटरी लाइफ को देखा जाए तो डायमेंसिटी ज़्यादा बैटरी एफिशिएंट प्रोसेसर है, 94 का स्कोर करेगा, वहीं पे स्नैपड्रैगन 84 का स्कोर करेगा। ये 6 नैनोमीटर टीएसएमसी के साथ है। विनर प्रोसेसर की बात की जाए मतलब Tech Room स्कोर की, तो इतना वीडियो देख के आप समझ ही गए होंगे कि Dimensity 7350 एक बेटर प्रोसेसर है। Dimensity 7350 57 का स्कोर करता है एंड स्नैपड्रैगन 47 का स्कोर करता है। Dimensity 7350 में आपको मिलेगा latest generation Cortex A seven fifteen, three gigahertz पे क्लॉक स्पीड रहेगा, 4 नैनोमीटर की टीएसएमसी बेस्ड टेक्नोलॉजी है। इसका जीपीयू बेटर है, Mali G six hundred ten M P four Valhall generation three के साथ आता है। जीपीयू फ्रीक्वेंसी भी बेटर है, 1300 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक रहता है। इसका रैम फ्रीक्वेंसी भी बेटर है, 3200 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक रहता है। एंड यहाँ पे आपको जो ब्लूटूथ देखने को मिलेगा वो 5.3 के साथ रहता है। जबकि जो स्नैपड्रैगन है इसमें आपको मिलेगा कॉर्टेक्स A78 6 nanometre की टेक्नोलॉजी, एड्रीनो 642L 480 megahertz पे क्लॉक स्पीड रहेगा, RAM LPDDR5 and UFS 3.1 को सपोर्ट करता है। गेमिंग ऑप्टिमाइजेशन काफी अच्छा रहेगा जो कि Dimensity 7350 के बराबर का रहता है। 4K at the rate thirty F P S का video capture and video playback support करता है। एनपीयू भी काफी पावरफुल आता है। एल टी कैटेगरी में एल टी कैटेगरी 24 के साथ ये बेटर भी हो जाता है एंड वाईफाई में वाईफाई 6 का सपोर्ट करता है। लेकिन ओवरऑल कंक्लूड करके देखेंगे तो Dimensity 7350 एक बेटर प्रोसेसर रहेगा 778G के कंपेयर में। तो अगर आप इन दोनों प्रोसेसर रिलेटेड कोई भी स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं तो अपने एक्सपीरियंस जरूर शेयर कीजिएगा ताकि जो मेरी वीडियो देखने आ रहा है उसकी हेल्प हो सके। या फिर अगर इन दोनों प्रोसेसर रिलेटेड कोई भी स्मार्टफोन बाई करना हुआ तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप उस लिंक के थ्रू बाई करेंगे तो उससे मेरी हेल्प होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.